हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? Welcome back to my channel. मैं आफरीन खान। आज मेरा वीडियो इस gazania plant के ऊपर है फ्रेंड, और आज नवंबर की एक तारीख है। तो मैंने कुछ दिन पहले यानी कुछ पाँच छः दिन पहले कुछ काम किया था इसमें, तो मैंने सोचा मैं आपके साथ भी शेयर करूं। और gazania plant जो होता है फ्रेंड, ये विंटर का फ्लावरिंग plant होता है। इसके ढेर सारे कलर आते हैं, लेकिन ये पूरा साल फ्लावरिंग करता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ विंटर में ही करेगा, पूरा साल फ्लावरिंग भी करता है और हमारे साथ ऐसे ही बना रहता है, सालों साल चलते रहता है और ढेर सारे बेबी प्लांट्स निकालता है, यानी मल्टीप्लाई होते रहता है। तो मैंने कुछ दो तीन महीने पहले ये वाला एक plant और ये वाला एक कलर और यहाँ पे है ये ऑरेंज वाला कलर फ्रेंड लिया था। तो ये तीन पौधे मैंने लिए थे। बाकी मेरा ये जो येलो कलर है ये वाला मेरा पुराना था, तो मैंने दो पार्ट में लगाया था फ्रेंड। अभी आप देख सकते हो मैंने इसे डिवाइड करके यानी कि एक दो तीन यहाँ पे चार, ये चार पॉट मैंने तैयार किए हैं। और ये वाला जो मैंने नया वाला कलर लिया था इसके मैंने ये दो पौधे यानी कि बना लिए हैं दो पॉट में, इसको डिवाइड करके। और यहाँ पे है ये वाला, इस plant को मैंने डिवाइड नहीं किया, इसको मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था फ्रेंड। और ये वाला जो ऑरेंज वाला plant है फ्रेंड, इसका मैंने यहाँ पे इसे डिवाइड किया है, इसके ये मैंने दो पौधे बनाए हैं। और आप देख सकते हो इसको मैंने थोड़े कम धूप वाली जगह में रखा है फ्रेंड, क्योंकि ये मैंने कुछ दिन पहले ही इनको डिवाइड किया है, इसलिए मैं नहीं चाहती हूँ कि बहुत ज़्यादा तेज़ धूप में मैं इनको रखूँ। तो यहाँ पे दिन भर थोड़ी तेज़ धूप ही रहती है। अभी कुछ दो दिन से एकदम बादल बादल सा थोड़ा है, लेकिन धूप तो फिर भी हल्की फुल्की है, इसलिए मैंने इसे थोड़ी छाया वाली जगह में रखा है फ्रेंड। जैसे जैसे यानी कि ये थोड़ा दिन गुजरेगा और एक पाँच दस दिन, तब मैं इनको एकदम से डायरेक्ट धूप में रखूँगी, क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा तेज़ धूप पसंद है। और gazania के plant में सिर्फ एक बात का ज़्यादा ध्यान देना होता है फ्रेंड, ये पौधा नहीं तो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है कि इसको बहुत ज़्यादा पानी नहीं चाहिए। अगर आप पानी कम भी देते हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी मिट्टी एकदम से सूखी है, फिर हम मैं इसमें पानी दूंगी तो ये फिर से पौधा ठीक हो जाएगा अगर ये मुरझाता भी है तो। लेकिन अगर हम बहुत ज़्यादा पानी देते रहते हैं और ओवर वाटरिंग होता है हमारे पौधों में, तो ये पौधा ख़राब होने लगता है, क्योंकि इसके रूट बहुत ज़्यादा नीचे तक भी नहीं रहते हैं फ्रेंड, ऊपर ऊपर ही रहते हैं। तो आप इसको बहुत बड़ा पॉट भी ना दें और बहुत ज़्यादा पानी नहीं दें, पानी का ध्यान दे लें। और ये बहुत ही कम देखभाल में चलने वाला plant होता है, इसको बहुत ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं है। पंद्रह दिन में एक बार कोई लिक्विड फर्टिलाइज़र आप दे देते हो तो काफ़ी रहता है। लेकिन अभी आपको ये काम नहीं करना है, यानी कि आप अगर नर्सरी से अभी इस पौधे को लेके आ रहे हो और आप साथ ही साथ लाते ही आप इसको डिवाइड करके इसके ढेरों पौधे बनाओगे तो ये पौधा ख़राब हो सकता है। क्योंकि मैंने पाँच दस दिन पाँच दिन पहले करीब ये काम किया था फ्रेंड, पाँच दस दिन पहले। तो इसको यानी कि इसका ग्रोइंग सीज़न अभी है विंटर, तो अभी आप डिवाइड मत करो, अभी आप ला लो। ये जब इस तरीके से ढेर सारे बेबी plant नीचे से निकाल निकाल के ऐसा बुसी सा बन जाएगा, तो उसके बाद फरवरी में आपको इसको डिवाइड करके इसके यानी इसको अलग अलग पॉट में लगाना है, तब ठीक रहेगा। अभी इसको आप अगर नर्सरी से लेके आते हो तो फिलहाल उसकी थोड़ी बहुत केयर करें, उसको छोटी पॉट में लगाएँ, आपके जैसे आपका पौधा है उसके हिसाब से। और उसके बाद दो तीन महीने जब इसकी बहुत अच्छी ग्रोथ हो जाएगी तो फेब्रुअरी में आप इसको डिवाइड करके लगा सकते हो। आपका पौधा बहुत अच्छे से चलेगा, सालों साल ऐसे ही बना रहेगा और ढेरों फूल देता रहेगा। और इसकी और ज़्यादा कोई केयर ही नहीं है फ्रेंड। अगर इसमें कीड़ों का अटैक होता है तो आप नीम ऑयल का स्प्रे कर रहे हैं पंद्रह से बीस दिन में एक बार। अगर नहीं होता है, आप ऐसे ही चेक करते हुए इसको पानी दोगे तो आपको पता चल जाएगा कीड़े हैं, लगे हुए हैं, नहीं हैं। लेकिन इसमें ज़्यादा कीड़ों का अटैक नहीं होता है और इसके ढेरों कलर आते हैं। फ़िलहाल मेरे पास ये चार कलर हैं, ये एक कलर, ये दूसरा कलर और ये तीसरा कलर और वो ऑरेंज वाला चौथा कलर। और इसको खाद जो होता है फ्रेंड, आप जैसे अपने दूसरे फ्लावरिंग plant को देते हो उस तरीके से आप दे सकते हो। मैं ज़्यादा तौर पे अपने प्लांट्स को यानी कि लिक्विड फर्टिलाइज़र ही देती हूँ, तो मैं इनको लिक्विड फर्टिलाइज़र दूंगी, लेकिन अभी नहीं क्योंकि मैंने अभी इसको डिवाइड किया है। तो फिर ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़, मिलती हूँ इंशाल्लाह अपनी अगली वीडियो में।